गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। इस वीडियो में हम लोग फरवरी का current अफेयर देखेंगे, जो कि 1 फरवरी 2022 से लेके 28 फरवरी 2022 तक का current अफेयर इसमें कवर किया गया है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं।
तो ये एक फरवरी है, इस जनवरी मिसप्रिंट हो गया है, इसको याद रखिएगा, ये एक फरवरी है। तो एक फरवरी को स्पुतिक गुस्टर फेस्टिवल कहाँ शुरू किया गया है? तो ये लद्दाख में शुरू किया गया है। एक फरवरी 2022 को देश की पहली स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न कंपनी कौन सी बनी है? ये चेन्नई सुपर किंग्स बनी है। ठीक है, महिला एशिया कप 2022 किसने जीता है? तो ये जापान ने जीता है। एक फरवरी 2022 को World Games Athlete of the Year पुरस्कार 2021 किसने जीता है? तो ये पी आर राजे श्रीजेश ने जीता है, पी आर श्रीजेश ने। दो फरवरी को रक्षा खुफिया एजेंसी का नया प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो ये जे ए रेड्डी को, जी वे ई रेड्डी को किया गया है। ठीक है, किस राज्य सरकार ने एपी सेवा पोर्टल 3.0 लॉन्च किया है? तो ये हो जाएगा आंध्र प्रदेश ने। 2 फरवरी 2022 को क्लाइमेट एक्शन प्लान प्राप्त करने वाला शहर कौन बन गया है? तो ये नासिक बन गया है, नासिक। ठीक है, 2 फरवरी 2022 को किस विषय के साथ विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया गया? तो ये हो जाएगा wetlands action for people in nature. क्या है? Wetlands action for people in nature. ठीक है, नेक्स्ट है 2 फरवरी 2022 को विश्व में इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन बन गया है? तो ये चाइना बन गया है। ठीक है, चाइना। भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क कहाँ बनेगा? तो ये जबलपुर में बनेगा। किस देश ने सबसे शक्तिशाली होसोंग 12 बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया है? तो ये उत्तर कोरिया के द्वारा किया गया है। क्या नाम है इसका मिसाइल का? होसोंग 12। ठीक है, किस राज्य के श्रीकाकुलम में गांधी मंदिरम स्मृति वनम का निर्माण किया गया है? तो ये आंध्र प्रदेश में किया गया है। अमेरिका ने किस देश को अपने प्रमुख गैर नाटो सहयोगी के रूप में घोषित किया है? तो ये हो जाएगा कतर को। ठीक है, कतर को। 3 फरवरी 2022 को तुरग्या महोत्सव कहाँ मनाया गया? ये अरुणाचल प्रदेश में मनाया गया। 3 फरवरी 2022 के घोषणा के अनुसार देश की पहली बुलेट ट्रेन का पहला स्टेशन कहाँ बनेगा? तो ये सूरत में बनेगा। किस राज्य के खिजाड़िया पक्षी अभ्यारण्य को रामसर स्थल के रूप में सूचीबद्ध किया गया है? तो ये गुजरात को। ठीक है, गुजरात को खिजाड़िया पक्षी अभ्यारण्य है, इसको रामसर स्थल में सूचीबद्ध किया गया है। 3 फरवरी 2022 को कौन सी क्रिकेट टीम हजारवां वनडे मैच खेलने वाली दुनिया की पहली टीम बन गई है? तो यह है इंडिया बन गई है, ठीक है। तीन फरवरी 2022 को नाइलेट के महानिदेशक कौन बने हैं? डॉक्टर मदन मोहन त्रिपाठी बने हैं। किसे लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड के लिए नामित किया गया है? तो ये नीरज चोपड़ा को, ठीक है। लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड के लिए इनको नामित किया गया है नीरज चोपड़ा को। किस राज्य ने शासन में सुधार के लिए प्रोजेक्ट सद्भावना शुरू किया है? तो ये असम ने, ठीक है। तीन फरवरी 2022 को जारी रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे मूल्यवान बीमा ब्रांड कौन सा बना है? तो यह है पिग इन इंश्योर इंश्योरेंस है, पिग इन इंश्योरेंस। दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली फ्लाइंग बोट कहाँ लॉन्च की जाएगी? तो ये यूएई में लॉन्च की जाएगी, संयुक्त अरब अमीरात में। तीन फरवरी 2022 को जस्टिस उमर बंदियाल किस देश के नए चीफ जस्टिस बने हैं? तो ये पाकिस्तान के। चार फरवरी को कौन सा दिवस मनाया गया? विश्व कैंसर दिवस मनाया गया, विश्व कैंसर दिवस चार फरवरी को। किस राज्य सरकार ने ओपन एयर क्लासरूम परम शिक्षालय शुरू करने की घोषणा की है? तो यह है पश्चिम बंगाल। गणतंत्र दिवस परेड 2022 में सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी के रूप में किसका चयन किया गया है? तो ये उत्तर प्रदेश का चयन किया गया है। चार फरवरी 2022 को यूजीसी के नए अध्यक्ष बने हैं एम जगदीश, ठीक है, एम जगदीश। चार फरवरी 2022 को आत्मनिर्भर भारत डिजाइन केंद्र के विकास के लिए संस्कृति मंत्रालय ने किस बैंक के साथ समझौता किया है? तो ये हो जाएगा एसबीआई के साथ। नेक्स्ट है, किस देश ने नौ वर्ष ईयर ऑफ टाइगर में प्रवेश किया है? तो ये चाइना ने, ठीक है। चार फरवरी 2022 को चाइना ने नौ वर्ष ईयर ऑफ टाइगर में प्रवेश किया है। ICC spirit of cricket award 2021 किसने जीता है? तो ये डेरिल मिशेल ने जीता है। किस देश ने 2021 में भारत के व्यापार साझी भागीदार के रूप में शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो ये अमेरिका ने। किस राज्य में राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना शुरू की गई है? तो ये छत्तीसगढ़ में की गई है। पाँच फरवरी 2022 को किनकी सौवीं जयंती मनाई गई है? पंडित भीमसेन जोशी, ठीक है, पंडित भीमसेन जोशी की। किस देश ने शीतकालीन ओलंपिक के उद्घाटन और समारोह समापन के लिए समापन समारोह के लिए राजनयिक बहिष्कार की घोषणा करी है? ये भारत के द्वारा की गई है। इंडिगो के नए प्रबंधक निदेशक बनाए गए हैं राहुल भाटिया। किस बैंक को भारतीय उद्योग परिसंघ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो यह हो जाएगा कर्नाटक बैंक को, ठीक है, कर्नाटक बैंक को। जनवरी 2022 में सबसे कम बेरोजगारी दर कहाँ दर्ज की गई है? तो यह तेलंगाना में, ठीक है, तेलंगाना।
अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो ये भारत ने जीता है। मध्य प्रदेश के किस व्यक्ति को कला क्षेत्र में पद्मश्री से सम्मानित किया गया है? तो ये दुर्गाबाई व्याम को। शीतकालीन ओलंपिक 2022 का पहला गोल्ड किस खिलाड़ी के नाम ने अपने नाम किया है? तो यह है थेरेसी जोहांग, ठीक है, थेरेसी जोहांग। भारत का सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर परम प्रवेगा किस राष्ट्रीय संस्थान में स्थापित किया गया है? तो ये आईआईसी बेंगलुरु में, ठीक है, आईआईसी बेंगलुरु में किया गया है परम प्रवेगा। 6 फरवरी 2022 को मिले हिमालय से तीन गुना बड़े पहाड़ को वैज्ञानिकों ने क्या नाम दिया है? तो यह है सुपर माउंटेन्स, ठीक है, सुपर माउंटेन्स। भारतीय उद्योग परिसंघ ने किस बैंक को डीएक्स 2021 पुरस्कार प्रदान किया है? तो यह कर्नाटक बैंक को। कोविड 19 के विरुद्ध डीएनए वैक्सीन लगाने वाला पहला देश कौन बन गया है? तो ये भारत बन गया है। भारत सरकार ने किस राज्य में तीन स्थानों होशंगाबाद, शिवपुरी और बाबई के नाम बदलने की मंजूरी दी है? तो ये मध्य प्रदेश का है, ठीक है, मध्य प्रदेश का है। 2022 एएफसी महिला एशियाई कप का खिताब किसने जीता है? तो ये चाइना ने जीता है। 8 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? सुरक्षित इंटरनेट दिवस मनाया गया। 8 फरवरी 2022 को भारत के कौन से स्कीयर ने शीतकालीन ओलंपिक के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल की अगुवाई की है? तो यह मोहम्मद आरिफ खान ने। किस राज्य सरकार ने लता मंगेशकर पुरस्कार की घोषणा की है? तो यह मध्य प्रदेश ने किया है। 8 फरवरी 2022 को कहाँ रथ सप्तमी त्यौहार मनाया गया? तो ये आंध्र प्रदेश में मनाया गया। किसने मानव तस्करी पर अंकुश लगाने के लिए राष्ट्रव्यापी एएएचटी ऑपरेशन शुरू किया है? आहट आरपीएफ ने शुरू किया है, आरपीएफ ने। किस देश को तेज गेंदबाज सुरंगा लकमल ने संन्यास की घोषणा करा है? तो ये श्रीलंका के सुरंगा लकमल। 8 फरवरी 2022 को जारी फोर्ब्स की रिपोर्ट के अनुसार एशिया के सबसे धनी व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो ये गौतम अडानी बन गए हैं। 8 फरवरी 2022 को जारी भारत प्रेस स्वतंत्रता रिपोर्ट 2021 में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? तो ये जम्मू कश्मीर रहा। अफ्रीका कप ऑफ नेशन 2021 का खिताब किसने जीता है? तो ये सेनेगल ने जीता है। 9 फरवरी 2022 को कंचोत पर्व कहाँ मनाया गया? जम्मू कश्मीर में मनाया गया। किस राज्य के कैबिनेट द्वारा धर्मांतरण विरोधी विधेयक को मंजूरी दी गई है? तो ये हरियाणा।
9 फरवरी 2022 को फाइजर इंडिया के नए अध्यक्ष बने हैं, तो ये प्रदीप शाह बने हैं। सिंगल विंडो सिस्टम के साथ एकीकृत होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बना है, तो ये जम्मू कश्मीर बना है। अफ्रीकी संघ शिखर सम्मेलन 2022 का मेजबान देश कौन हुआ? तो ये इथियोपिया, इथियोपिया बना। 10 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? विश्व दलहन दिवस मनाया गया। भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन संयंत्र कहाँ स्थापित होगा? तो ये मध्य प्रदेश में होगा। ठीक है, 10 फरवरी 2022 को 2021 में सोने का दूसरा सबसे बड़ा खरीदार कौन बना है? तो ये भारतीय रिजर्व बैंक बना है। अठारहवां स्वर्गीय माधवराव लिमये पुरस्कार किसे मिला है? तो ये नितिन गडकरी को मिला है। आईपीएल टीम अहमदाबाद का आधिकारिक नाम क्या है रखा गया है? तो इसका नाम है गुजरात टाइटंस, गुजरात टाइटंस रखा गया है। 11 फरवरी 2022 को चक्रवात बसीराई ने किस देश को सबसे अधिक प्रभावित किया है? तो ये मेडागास्कर को। 11 फरवरी 2022 को जारी Salesforce global digital skills index 2020 में कौन शीर्ष पे रहा? तो ये भारत शीर्ष पे रहा। 11 फरवरी 2022 को आरबीआई ने ई रूपी वाउचर की सीमा 10,000 से बढ़ाकर कितना कर दी है? तो ये 1 लाख कर दी है। कहाँ विश्व का सबसे बड़ा इग्लू कैफे खोला गया है? तो ये जम्मू कश्मीर में खोला गया है। 11 फरवरी 2022 को जारी ईआईयू के लोकतंत्र सूचकांक 2021 में कौन शीर्ष पे रहा? तो ये नॉर्वे रहा। 12 फरवरी को कौन सा दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस मनाया गया। पुरातत्वविदों को किस देश में एक प्राचीन रोमन बस्ती मिली है? तो ये यूके में मिली है, ठीक है, यूके में। किस संस्था ने प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए जीवा कार्यक्रम शुरू किया है? तो यह हो जाएगा नाबार्ड ने जीवा कार्यक्रम। किस देश के कोआला को लुप्त प्राय प्रजाति के रूप में नामित किया गया है? तो ये ऑस्ट्रेलिया का है कोआला। किसके द्वारा शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट प्रकाशित की गई है? तो ये प्रथम फाउंडेशन के द्वारा। 12 फरवरी 2022 को महासागरों को संरक्षित करने के लिए वन नेशन वन ओशन शिखर सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता किसने किया? फ्रांस ने किया। 13 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो ये विश्व रेडियो दिवस मनाया गया। 13 फरवरी 2022 को नासा के पार्कर सोलर प्रोब ने अंतरिक्ष किस ग्रह की सतह के लिए चित्र लिए हैं? तो ये शुक्र की सतह का इसने चित्र लिया है, ठीक है, पार्कर सोलर प्रोब ने।
केंद्र सरकार ने किस वर्ष तक कृषि क्षेत्र में डीजल को अक्षय ऊर्जा से बदलने का लक्ष्य रखा है? तो यह 2024, ठीक है। किस अंतरिक्ष एजेंसी ने इनसैट फोर बी उपग्रह को निष्क्रिय कर दिया है? तो ये इसरो ने किया है। तेरह फरवरी को कौन सा दिवस मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस मनाया गया। चौदह फरवरी 2022 को 100 percent plastic waste neutral company कौन सी बनी है? तो यह डाबर बनी है। चौदह फरवरी 2022 को मरु उत्सव राजस्थान में मनाया गया। आईसीएआई के नए अध्यक्ष बने हैं देवाशीष मित्रा। देवाशीष मित्रा किस दिवस के रूप में मनाया गया? 15 फरवरी 2022 को, तो अंतर्राष्ट्रीय चाइल्डहुड कैंसर दिवस के रूप में मनाया गया। 15 फरवरी 2022 को पैसा बाजार और किस बैंक ने पैसा ऑन डिमांड क्रेडिट कार्ड की पेशकश के लिए समझौता किया है? तो ये आरबीएल बैंक ने किया है, आरबीएल बैंक ने। सौभाग्य योजना और विद्युतीकरण योजना में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? तो ये राजस्थान शीर्ष पे रहा, सौभाग्य योजना और सौर विद्युतीकरण योजना में। नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन उड़ाने की अनुमति देने वाला पहला देश कौन बन गया है? तो ये इजराइल बन गया है। किसने सफलतापूर्वक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S zero four का प्रक्षेपण किया है? तो ये इसरो के द्वारा किया गया है, पंद्रह फरवरी 2022 को किया गया है, ठीक है। किस देश के प्रधानमंत्री ने पहली बार आपातकालीन अधिनियम लागू किया है? तो ये कनाडा ने लागू किया है। 16 फरवरी 2022 को तुर्की ने अपना नया नाम क्या रखा है? तो इसका नाम हो गया है अब तुर्कीये, तुर्कीये, ठीक है। पंद्रहवां सीईसी महिला आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो ये खारू टीम ने जीता है। जनवरी 2022 के लिए ICC player of the month किसे चुना गया है? तो ये कीगन पीटरसन को चुना गया है पुरुष के लिए और हीथर नाइट को महिला के लिए, ठीक है। किस भारतीय कंपनी ने सेमीकंडक्टर निर्माण के लिए ताइवान की कंपनी के साथ समझौता किया है? तो ये वेदांता ने किया है। 16 फरवरी 2022 को कहाँ में मेदाराम जतारा महोत्सव मनाया गया? तो ये तेलंगाना में मनाया गया है। विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की है? तो ये भारत के द्वारा की गई है। 16 फरवरी 2022 को विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन की मेजबानी। 17 फरवरी 2022 को किसने विकलांग व्यक्तियों के लिए कुंसियोम योजना शुरू की है? तो ये लद्दाख ने शुरू किया है।
लद्दाख ने, ठीक है, लह डीसी। 17 फरवरी 2022 को कितनी, किसने तंबाकू छोड़ो ऐप लॉन्च किया है? तंबाकू छोड़ो ऐप डब्ल्यू एच ओ के अनुसार ने लॉन्च किया है। 17 फरवरी 2022 के सूचना के अनुसार दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी संयंत्र कहाँ बनेगा? तो ये मध्य प्रदेश में बनेगा। स्मार्ट कार्ड शस्त्र, शस्त्र लाइसेंस पेश करने वाली देश की पहली पुलिस कौन बनी है? तो ये दिल्ली पुलिस बनी है। 17 फरवरी 2022 को deputy chief of army staff कौन बने हैं? तो ये चन्नीरा पोनप्पा बने हैं, चन्नीरा, चन्नीरा पोनप्पा, ठीक है। 17 फरवरी 2022 को किसने वेस्ट टू वेल्थ क्रिएशन कार्यक्रम शुरू किया है? तो ये सिडबी के द्वारा शुरू किया गया है, ठीक है। किस देश ने सोलोमन द्वीप पर अपना दूतावास खोलने की बात कही है? तो ये अमेरिका ने कहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, 18 फरवरी 2022 को भुगतान प्लेटफॉर्म के रूप में भारत के यूपीआई सिस्टम को अपनाने वाला पहला विदेशी दे-, देश कौन बन गया है? तो ये नेपाल बन गया है। थोड़ा सा यहाँ ब्लर हो गया है, तो चलिए मेरे शब्दों पे ध्यान दीजिएगा। 18 फरवरी 2022 को भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक किसे नियुक्त किया गया है? तो ये जी अशोक कुमार को नियुक्त किया गया है। 18 फरवरी 2022 को किसे एसबीआई बोर्ड के निदेशक के रूप में नामित किया गया है? तो ये संजय मल्होत्रा को। 19 फरवरी को कौन सा दिवस मनाया गया? तो ये सातवां मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस मनाया गया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, 19 फरवरी 2022 को नवीनतम व्यापार सौदे के तहत भारत किस देश में पहले आईआईटी की स्थापना करेगा? तो ये यूएई में करेगा। डब्ल्यू एच ओ की घोषणा के अनुसार कितने अफ्रीकी देशों को एमआरएनए तकनीक दी जाएगी? तो ये 6 देशों को, ठीक है। किस बैंक ने जेमिनी भगवती को अतिरिक्त निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? आईडीएफसी फर्स्ट बैंक को, ठीक है, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक को। 19 फरवरी 2022 को आर्थिक विकास संस्थान के नए निदेशक कौन बने हैं? चेतन घाटे बने हैं, Chetan Ghate. Career counselling workshop परामर्श 2022 का शुभ आरंभ कहाँ किया गया? तो ये बीकानेर में किया गया। महाराष्ट्र के नए डीजीपी बने हैं रजनीश सेठ। 19 फरवरी 2022 को ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का परीक्षण कहाँ किया गया? तो ये विशाखापट्टनम में किया गया। रणजी ट्रॉफी 2022 में तिहरा शतक लगाने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं साकिबुल गनी, साकिबुल गनी हैं।
19 फरवरी 2022 के सूचना अनुसार 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के सत्र की मेजबानी मुंबई करेगा। 20 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो ये हो जाएगा विश्व सामाजिक न्याय दिवस, ठीक है, विश्व सामाजिक न्याय दिवस। किस राज्य सरकार ने नई जैव प्रौद्योगिकी नीति का अनावरण किया? तो ये गुजरात ने किया। 20 फरवरी 2022 को मेटावर्स में प्रवेश करने वाला पहला बैंक कौन बना है? तो ये जेपी मॉर्गन बैंक बना है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा एशिया के सबसे बड़े गोवर्धन प्लांट का लोकार्पण किया है? तो ये इंदौर। किसे business standard banker of the year 2020-21 चुना गया है? तो ये संदीप बख्शी को चुना गया है। 20 फरवरी 2022 को क्वाड समूह के विदेश मंत्रियों की चौथी बैठक कहाँ आयोजित हुई है? तो ये ऑस्ट्रेलिया में। आंध्र प्रदेश लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं गौतम सवांग, ठीक है, गौतम सवांग। किस देश की महिला एचआईवी से ठीक होने वाली विश्व की पहली महिला बनी है? तो यह है अमेरिका की, ठीक है, अमेरिका की पहली महिला बनी है जो एचआईवी से ठीक हो गई हैं। किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया है 20 फरवरी 2022 को? तो ये मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश ने मनाया है अपना स्थापना दिवस 20 फरवरी 2022 को। 20 फरवरी 2022 को ऊर्जा अवार्ड्स के पांचवें संस्करण में business leader of the year 2020 का पुरस्कार किसे मिला है? तो ये योहन पूनावाला को, ठीक है, योहन पूनावाला को। 21 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो ये अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया गया। 21 फरवरी 2022 को आईसीसी टी ट्वेंटी टीम रैंकिंग में कौन शीर्ष पर पहुंचा? तो ये भारत पहुंचा है। 21 फरवरी 2022 को जारी हुरुन इंडिया वेल्थ रिपोर्ट के अनुसार 2021 में भारत के करोड़पति परिवारों में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो ये 11 परसेंट की वृद्धि हुई है। 21 फरवरी 2022 को Dada Saheb Phalke international film festival 2022 में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है? तो ये शेर शाह को मिला है, शेर शाह को। 21 फरवरी 2022 को किसे पोलिया उन्मूलन के प्रयासों के लिए हिलाल ए पाकिस्तान सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो ये बिल गेट्स को किया है। फ्रांस ने 9 साल बाद किस देश से सैन्य वापसी की घोषणा करी है? तो ये माली ने किया है। 21 फरवरी 2022 को किसने किसान मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो ये आईआईटी रुड़की ने किया है। 21 फरवरी 2022 को वयस्कों की शिक्षा के लिए न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम को किसने शुरू किया है? तो ये शिक्षा मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। 22 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो ये विश्व चिंतन दिवस मनाया गया।
22 फरवरी 2022 को एनबीए मान्यता प्राप्त करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय बन गया है, तो ये बना है चंडीगढ़ विश्वविद्यालय, चंडीगढ़ विश्वविद्यालय। 22 फरवरी 2022 को मत्स्य पालन सम्मेलन में कार्य की पुष्टि करने वाला सातवां देश बना है केन्या। 22 फरवरी 2022 को संपन्न बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 में किसने सर्वाधिक पदक हासिल किए हैं? तो ये नॉर्वे ने किया है। 22 फरवरी 2022 के सूचना अनुसार भारतीय रेलवे कहाँ देश का पहला केबल रेल ब्रिज बना रहा है? तो ये जम्मू कश्मीर में। किस मंत्रालय ने मेरी पॉलिसी मेरे हाथ अभियान शुरू किया है? तो ये कृषि मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। हिमाचल प्रदेश को कहाँ पहला जैव विविधता पार्क मिला है? तो ये मंडी में मिला है। किस देश ने नौसेना वायु रक्षा प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो ये इजराइल के द्वारा किया गया है। 22 फरवरी 2022 को होंडा कार्स इंडिया के नए अध्यक्ष और सीईओ बने हैं ताकुया त्सुमुरा बने हैं, ताकुया त्सुमुरा, ठीक है। हाइड्रोजन ईंधन सेल के लिए अडानी समूह ने किस देश के बल्लार्ड पावर सिस्टम के साथ समझौता किया है? तो यह कनाडा ने किया है, ठीक है, कनाडा ने। आईओसी एथलीट आयोग ने किसे अध्यक्ष के रूप में फिर से चुना है? तो यह एम्मा टेरहो को चुना है। किस महिला क्रिकेटर ने सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो यह बी आर वनीता ने, बी आर वनीता ने, ठीक है। 23 फरवरी 2022 को किस देश ने अपनी पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन लॉन्च की है? तो यह जापान ने किया है, ठीक है। 23 फरवरी 2022 को कहाँ बनी डॉक्यूमेंट्री बिफोर आई डाई को जर्मनी में अवार्ड मिला है? तो ये हरियाणा में, ठीक है, बिफोर आई डाई हरियाणा में बना है, ठीक है। प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद के पूर्णकालिक सदस्य बने हैं संजीव सान्याल बने हैं। किस राज्य के स्टार्टअप मिशन ने गूगल के साथ समझौता किया है? तो यह केरल ने किया है। भारत और किस देश ने नीली अर्थव्यवस्था के रोड मैप पर हस्ताक्षर किए हैं? तो यह फ्रांस ने किया है। किस देश ने यूक्रेन को तीन हिस्सों में बांटा है? तो ये रूस ने बांटा है। 23 फरवरी 2022 को आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड के निदेशक के रूप में किसे नामित किया गया है? तो ये संजय मल्होत्रा को। किस देश के कार्लोस अल्काराज सबसे कम उम्र के एटीपी 500 विजेता बने हैं? तो ये स्पेन के हैं, कार्लोस अल्काराज।
तेईस फरवरी 2022 को नदियों में night navigation mobile app launch करने वाला देश का पहला राज्य असम बन गया है। अंतर्राष्ट्रीय रबड़ अध्ययन समूह के नए अध्यक्ष बने हैं, ये के एन राघवन बने हैं, के एन राघवन। 24 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस मनाया गया। 24 फरवरी 2022 को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की नई ब्रांड एम्बेसडर बनी है, तो ये तनिष्का कोटिया तथा रिद्धिका कोटिया बनी है। किस राज्य सरकार ने बजट में पुरानी पेंशन योजना बहाल करने की घोषणा की है? तो ये राजस्थान ने किया है। 24 फरवरी 2022 के अनुसार के सूचना अनुसार कौन भारत में पहले अपने पहले साइबर सुरक्षा केंद्र की शुरुआत करेगा? तो ये आईबीएम करेगा, आईबीएम। 24 फरवरी 2022 को दूसरे बांग्लादेश फिल्म महोत्सव का उद्घाटन अगरतला में किया गया। आईआईटी रुड़की ने कहा किसान मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो ये उत्तराखंड में लॉन्च किया है। किस देश ने सी डोम नामक नई नौसेना वायु रक्षा प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो ये इजराइल के द्वारा किया गया है। किस राज्य का चंबा जिला देश का सौवां हर घर जल जिला बन गया है? ये हिमाचल प्रदेश का है। 24 फरवरी 2022 को जेट एयरवेज ने किस देश की एयरलाइंस के पूर्व सीईओ विपुला गुनातिलेका को नया सीईओ बनाया है? तो ये श्रीलंका का है, ठीक है, श्रीलंका। आईडीबीआई बैंक के सीईओ बने हैं राकेश शर्मा बने हैं। कौन सी महिला क्रिकेटर 26 बॉल में 50 रन बनाने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई हैं? तो यह है ऋचा घोष, ऋचा घोष। भारत सरकार ने कहाँ जन भागीदारी अधिकारिता पोर्टल लॉन्च किया है? तो ये जम्मू कश्मीर में किया है। आइडिया इंडिया ने किसे पहली महिला सीईओ नियुक्त किया है? तो ये सुजैन पुलवरर ने नियुक्त किया है। किस देश के राष्ट्रपति गितानस नौसेदा ने देश में आपातकाल की घोषणा करी है? तो ये लिथुआनिया के हैं, ठीक है। 25 फरवरी 2022 को शतरंज टूर्नामेंट विश्व के नंबर वन खिलाड़ी मैग्नस कार्लसन को हराने वाले पहले सबसे युवा भारतीय कौन बने हैं? तो ये आर प्रज्ञानंद बने हैं, आर प्रज्ञानंद। नेक्स्ट है, भारतीय नौसेना का बहुपक्षीय अभ्यास मिलन 2022 कहाँ शुरू किया गया? तो ये विशाखापट्टनम में। सरकार ने अपने डिजिटल मिशन के तहत किस केंद्र शासित प्रदेश में जन भागीदारी एम्पावरमेंट पोर्टल शुरू की है? तो ये जम्मू कश्मीर में शुरू की है। हाल ही में चर्चा में रही द ग्रेट टेक गेम को किसने लिखा है? अनिरुद्ध सूरी ने लिखा है, Aniruddha Suri, the great tech game. किस राज्य की कैबिनेट ने ई कचरे से निपटने के लिए देश के पहले ई वेस्ट इको पार्क को मंजूरी दिया है? तो ये दिल्ली ने दिया है। 2022 25 फरवरी 2022 को रामानुजन पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ये नीना गुप्ता को।
25 फरवरी 2022 को किस राज्य ने समुद्री जीवों के संरक्षण के लिए मरीन एलिट फोर्स का गठन किया है? तो ये तमिलनाडु ने किया है। किस देश ने पहले पादप आधारित कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को प्रमाणित किया है? तो ये कनाडा हो जाएगा, ठीक है। 25 फरवरी 2022 को एच यू एल ने किसे अपना गैर कार्यकारी अध्यक्ष बनाया है? तो ये नितिन परांजपे ने बनाया है। किसने महात्मा गांधी नरेगा के लिए लोकपाल ऐप लॉन्च किया है? तो ये गिरिराज सिंह ने लॉन्च किया है। भारतीय मंदिर वास्तुकला देवायतनम पर एक सम्मेलन का उद्घाटन किया गया, तो ये कर्नाटक में किया गया है, कर्नाटक में। टी ट्वेंटी आई में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज बने हैं रोहित शर्मा बने हैं। 25 फरवरी 2022 को किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री हेमानंद बिस्वाल का निधन हो गया? तो ये उड़ीसा के थे। भारत का पहला अल्कोहल म्यूजियम कहाँ शुरू किया गया है? तो ये गोवा में शुरू किया गया है। 26 फरवरी 2022 को किसने वंदे भारतम, भारतम, वंदे भारतम के लिए एक सिग्नेचर ट्यून जारी किया है? तो ये संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने। भारतीय नौसेना का बहुपक्षीय अभ्यास मिलन 2022 कहाँ शुरू किया गया है? तो ये विशाखापट्टनम के भाग के शहर में। मीराबाई चानू ने सिंगापुर वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल पदक कौन जीता है? तो यह स्वर्ण पदक इन्होंने जीता है, ठीक है, स्वर्ण पदक। नेक्स्ट देखते हैं, किन दो देशों के बीच धर्म गार्जियन 2022 सैन्य अभ्यास बेलगाम कर्नाटक में शुरू हुआ? तो ये भारत और जापान के बीच। 27 फरवरी 2022 को जारी अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत किस स्थान पे है? तो ये भारत इसमें तिरालीसवें स्थान पे है। 28 फरवरी 2022 को किस विषय के साथ राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया गया? ठीक है, विज्ञान दिवस। तो integrated approach in science and technology for a sustainable future, integrated approach in science and technology for a sustainable future, ठीक है। तो इस तरह आपका फरवरी तक current अफेयर कंप्लीट हो गया।